पढ़ने का उमर है प्राई कर ले प्यार मुखबत के लिए सल्मान खान का उमर भी बहुत है और जिसको तुम दिन रात पीछे पढ़कता है ना सल्मान खान बुढ़ोती में उसको दू मिनट में पसा ले लड़की खुबसूरत हो और लड़का कम्याब हो प्यार दो मिनट में हो जाता है प्यार करने से पहले अंजाम देख लो और अगर विश्वास नहों तो गजनी और तेरे नाम देख लो इसमें पीटाना एकदम फीक्स है अपने चुपट होगी तुमको भी लेके डूबएगी संज में आगया कि ने आगया अगर जिस दिन अपनी रोयलिटी देखनी है अपनी आउकात देखनी है तो अपनी पीता जी के पैसे इस्तमाल करना है छोड़ दीजे साम तक आपको अ अवकात समझ में आजाएगी आप अपना पेट नहीं पाल सकते हैं प्यार करने निकले हैं साज आने भी साजमाल बनवाया था तो खुट के पैसे से जब जीत पक्की हो तो युद्ध कोई भी लड़ सकता है असली वीर तो तब है जब हार पकी और फिर भी करन की तरह युद्धमे उतर जाओ जिसको दादा दाधी का प्रेम नहीं मिला लगहां उसने जीवन के एक हिस्सा गांआ दिया जिंदधी का एक हिस्सा गांआ दिया अज संही बात चूह इसलिकाओ Keशफ जान के जिसको नहीं मिला हुग है यह दादा ऐसे पईसे हुआ दादा बता है अईसे नहीं पिर पूचे का शुच्या कुछना कुछना टंगी एक सराव वाला मिला हमको इसे हर आज में तो नहीं है बेली में मिला हम से प्रेखांसर लेते हैं सराव होगरा मतलो आईसे करा अम्हीं कहा है अभी आप जीवन में का फाइदा आपको जीवन का जब सरावे नहीं पीते हैं कि दूरे तो पूरे तो पूरा जीवन का समझ में आ गया है तुम्रा कई ठोके तो दुख्या का महिला सों में सबसे बड़ का दिक्कत है विया होने का तो हो जाएगा कोई सन गहर मीलेगा सोचते कितना रिस्क का काम है सबसे बड़ा दिक्कत है कि अगर मान के चलिए सराव पीने वाला मिल गया सब कितनों अच्छा रहे का पी लेगा तो उसका अलगे दुनिया हो जाता है अब उसको लगता है कि विर्यस्पती ग्राप है सुबेरे पता चलता है रहे सुच्छा सास के इसन मिलेगी बहुत जाड़ जहमेला है सास की अलग नोटंकी होता है उसका उसकी उसको लगेगा उसकी बेटी दस बजे सो के उठे अब बहुत चारे बजे उठ जाए एक चीज़ बहुत माइने रखता है यह टाइम पर समय के पास इतना समय नहीं दोबारा समय सकती है उसको डेलब की जब आप अपने आप के ऊपर खर्च करते हैं तो आने वाले समय में लोग गूगल पर आपको सर्ज करते चाब आप सडि़िंग से कम चीजikan को अपने ज्यादे से जादे सीखने में खर्च करते हैं अगर आपको राजा बनने का सोख है तो गुलाम की तरह मेहनत करना सुखी ये दुख ये दर्द ये सब तेरे अंदर है तू अपने बनाएं इस पिजड़े से बाहर निकल के देख तू अपने आप में एक सिकंदर है